Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपके लिए पटियाला salwar लेकर आए हैं। इसे बनाने के लिए हमने two and half metre fabric ली है और इस फैब्रिक से हम आपको पटियाला salwar की cutting करना बताएंगे और cutting करने का जो मेथड रहेगा वो बहुत ही आसान है। इस मेथड से आप हर साइज़ की cutting कर सकती हैं। सबसे पहले हमें फैब्रिक को एक बार फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमारी जो ये फैब्रिक है इसे हमने एक बार फोल्ड कर लिया है। बेल्ट के लिए नाइन इंच फैब्रिक हमने साइड से कट कर ली है अर्ज में और फैब्रिक को हमने एक बार फोल्ड किया है। फैब्रिक को हमने चौड़ाई में फोल्ड किया है। ये कपड़े की चौड़ाई है और ये अर्ज है। अब हम इसे दोबारा से फोल्ड करेंगे अर्ज की तरफ से। एक बार हमारी पूरी फैब्रिक फोल्ड है। अब हम इसे अर्ज की तरफ से तो दोबारा से फोल्ड कर रहे हैं। जितनी हमें मोहरी की चौड़ाई चाहिए उसी के अकॉर्डिंग अब हमें इसे दोबारा से फोल्ड किया है। मैंने इसे सेवन इंच तक फोल्ड किया है। मोहरी मुझे सेवन इंच की चाहिए तो मैंने इसे सेवन इंच तक फोल्ड किया है। और अब हम लेंथ ले रहे हैं। हमारे जो ये पार्ट्स हैं ये सिल के तैयार थर्टी वन इंच के होंगे, तो हम पार्ट्स की लेंथ थर्टी टू इंच ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमें थर्टी टू इंच भी मार्क करना है और सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पे हमने थर्टी टू इंच पे मार्क किया है और अब हमने ये लाइन ड्रॉ की है। इसके बाद साइड से भी हम लाइन ड्रॉ करेंगे। देखिए हमने पार्ट्स की लेंथ थर्टी टू इंच ली है। पार्ट्स हमारे सिल के तैयार थर्टी वन इंच के होंगे। और ये फैब्रिक एक तरफ से फुल लेयर में है जहाँ से हमने पार्ट्स की चौड़ाई ली है। और अब हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। जितनी पार्ट्स की चौड़ाई है उसके पास हमें ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है। और इसके बाद अब हमें कली की लेंथ लेनी है। कली की लेंथ भी हम पार्ट्स के अकॉर्डिंग रखेंगे। तो जो लाइन हमने ड्रॉ की है यहाँ से हमें कली की लेंथ लेनी है। तो कली की लेंथ भी हम थर्टी टू इंच ले रहे हैं। यहाँ पे हमें थर्टी टू इंच पे मार्क करना है। और इसके बाद अभी हम आसन का मेजरमेंट नहीं रखेंगे। आसन का मेजरमेंट हम आपको बाद में बताएंगे। यहाँ से हमने कली की लेंथ इधर की तरफ से ली है और दूसरी तरफ से कली की लेंथ हम इधर की तरफ से लेंगे। यहाँ पे भी हमें कली की लेंथ थर्टी टू इंच ही लेनी है और कली की जो चौड़ाई है वो हम वन एंड हाफ इंच रखेंगे। तो यहाँ पे हमें कली की चौड़ाई वन एंड हाफ इंच रखनी है। सेम ऐसे ही आप दूसरी कली की चौड़ाई भी रखें, जो हमने दूसरी तरफ कली की लेंथ ली है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी हमें कली की चौड़ाई वन एंड हाफ इंच रखनी है।
और इसके बाद जो हमने ये कली की चौड़ाई ली है दोनों तरफ, यहाँ पे हम तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। तो इस तरह से हमें इंची टेप को रखना है और तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है इस तरह से। तो यहाँ पे हमने ये तिरछी लाइन ड्रॉ की है, ड्राफ्टिंग हो गई है। अब हम आपको cutting करना बताएंगे। सबसे पहले हम पार्ट्स की cutting करेंगे। तो यहाँ पे हम इसे साइड से कट करेंगे पहले, और ये cutting हम लास्ट तक करेंगे। जो हमने पार्ट्स की चौड़ाई ली है सेवन इंच, तो हमें इसे लास्ट तक कट करना है। तो यहाँ पे हमने ये पार्ट्स की cutting की है और इसके बाद एक तरफ की फैब्रिक बंद है, तो यहाँ से भी हम इसे कट करेंगे। ऐसे ही आप इसे लाइन तक कट करें आप। तो यहाँ पे हमने ये टू पार्ट्स कट कर लिए हैं और जो इसकी हमने लेंथ ली थी थर्टी टू इंच, यहाँ से भी हमें इसे कट करना है इस तरह से। और जो बची हुई फैब्रिक है ये हम बेल्ट में यूज़ करेंगे और मोहरी के लिए भी ये काम आएगी, तो हम इसे अलग रखेंगे। तो एक बार हम ये पार्ट्स आपको सिंगल करके दिखा रहे हैं। ये हमारे टू पार्ट्स हैं salwar के। अब हमें इन्हें रखना है और कली की cutting करनी है। जो हमने तिरछी लाइन ड्रॉ की है यहाँ से हम पहले कट करेंगे। तो आप ये तिरछी लाइन कट करें पहले इस तरह से, आप इसे लास्ट तक कट कर लें। तो यहाँ पे हमने ये फोर कली कट कर ली है, टू कली इधर की तरफ की है देखिए, और टू कली हमारी दूसरी तरफ की है। तो यहाँ पे हमने ये फोर कली कट कर ली है और इसके बाद फोर कली हम एक साथ रखेंगे। तो हमें ये कली, जो ये दो कली है, यहाँ पे इस तरह से रखनी है। ऐसे आसन की तरफ हमने आसन रखा है। अब हम यहाँ पे आपको मेजरमेंट बता रहे हैं। आसन की लेंथ हमारी एट इंच आ रही है, तो ये हमारी काफ़ी है क्योंकि हम फोर्टीन इंच का आसन तैयार करेंगे। सेवन इंच का आसन हमारा बेल्ट में रहेगा और सेवन इंच का आसन हमारा यहाँ पे तैयार होगा। आसन की लेंथ हमारी एट इंच आ रही है। यदि आप आसन की लेंथ ज़्यादा अधिक रखना चाहती हैं तो इस तरह से आप इंची टेप को कपड़े की चौड़ाई की तरफ रखते हुए लाइन ड्रॉ करके आसन की लेंथ कट कर सकती हैं, यदि आप आसन अधिक रखना चाहती हैं। मेरा आसन काफ़ी है तो मैं आसन यही रखूँगी। तो ये एट इंच आसन आ रहा है।
अब हम आपको बेल्ट का मेज़रमेंट बता रहे हैं। जो हमने पहले ही अर्ज में नाइन इंच फैब्रिक कट की थी, वो ये वो है। हमने इस फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है। लेंथ हमारी नाइन इंच है, सिल के तैयार हमारी सेवन इंच की होगी ये बेल्ट। और थर्टी वन इंच के हमारे पार्ट्स सिल के तैयार होंगे। तो salwar हमारी थर्टी नाइन एट इंच की तैयार होगी। और जैसे कि कमर मेजरमेंट है थर्टी इंच तो थर्टी का हाफ हुआ फिफ्टीन इंच। तो यहाँ पे हमने फिफ्टीन इंच पे मार्क किया है और इसके बाद सेवन से एट इंच फैब्रिक हमें और लूजिंग के लिए ऐड करनी है। तो जो हमारी साइड से फैब्रिक बची थी पार्ट्स की तरफ से, यहाँ पे हम वो ऐड करेंगे जितनी फैब्रिक हमें चाहिए। तो हम इसे एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, लेंथ लेकर आप इसे कट कर लें। तो यहाँ पे हमारी जो बेल्ट है इसकी कटिंग भी हो गई है। पहले आपको कमर का फिक्स मार्क करना है और इसके बाद फोल्ड बेल्ट में ही आपको सेवन से एट इंच फैब्रिक और ऐड करनी है। इस तरह से आप हर साइज़ की बेल्ट की कटिंग कर सकती हैं। और जो बची हुई फैब्रिक है उसमें से आप मोहरी के लिए टू पीस कट कर लें। इस तरह से आप इसे रखें और सेंटर से कट कर लें। तो ये फैब्रिक हम मोहरी के लिए यूज़ करेंगे। कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। यदि फ्रेंड्स आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।